अर्चनी वन्नी संसामाज धर्म पेमी सज्जनों या माताओं सद्गुरु कबीर की 623 जनती पर हम सब इकठा हुए हैं सद्गुरु की उपादे सिर्फ सद्गुरु कबीर को दिया जाता है सद्गुरु कबीर एक ऐसा विराट पुरुश हुए जिसके बारे में कहना बहुती ही सरल और देखा जाये तो बहुती ही कठीन दोनों तरह की बात है अगर जबान से कहा जाये तो बहुती ही सरल है लेकिन जीवन में जिया जाये तो बहुती ही कठीन है वो सद्गुरु कबीर है सद्गुरु कबीर एक ऐसा महापूरुस हुए है भारती परंपरा में जिसको सबने सुविकार किया अन्या महापूरुसों को सबने सुविकार नहीं किया है लेकिन सद्गुरु कबीर को हिंदू मुसल्मान सब मानने के लिए तयार हुए वो बाते कहते थे जो आदमी के समझ में आएं और उनके दिल और दिमाग में वो बाते बैठ जाए सद्रू कबीर ने वो बाते कही जो कि शमाज को जोड़ने का काम किया परिवार को जोड़ने का काम किया सद्रुकबीर ने कभी ऐसी अटपटी बात नहीं कही है जिससे विखंडता पैदा हो, जिससे विकराल पैदा हो, जिससे आडंबर पैदा हो, जिससे करमकांड हो वो बाते सद्रुकबीर साहिब नहीं कहते है सद्रुकबीर साहिब प्रेम से जीने का तरीका बताते हैं अध्यात्म रस तक पहुंचाते हैं और अंति मुचाई तक ले जाते हैं सद्रुकबीर साहिब वो बाते कहते हैं और जब सद्रुकबीर साहिब धर्म की बाते कहते हैं तो उसे कोई धार्मिक कहते हैं जब अध्यात्म की बात कहते हैं तो अध्यात्म वादी कहते हैं और जैसी जैसी इस्ति देखते हैं वैसे सद्रू कबीर साहब कहते हैं उनके सामने जैसा विचार आता है जैसा समा जाता है वैसे ही विचार बोलते हैं सद्रू कबीर साहिब अकड़ी हुए नहीं थे जैसे जैसे माहौल मिलता गया वैसे वैसे विचार कहते चले गये अवाज इसलिए सद्रू कबीर के मानने वालें की अनमानने वालों की उपस्तिती बढ़ती जा रही है सद्रू कबीर के बाते जो आज से 623 वर्स पूर्व कहें हैं वो बाते आज भी विज्ञान के साथ बराबर बैड़ती है टकराती नहीं है जो बाते आज विज्ञान कह रहे हैं उन बातों को सद्रू कबीर साहिर 623 वर्स पूर्व कहते हैं सद्रु कबीर साहिब छोटी छोटी बातों से लेकर के बड़ी बाते कहते हैं आदमी को प्रेम से किस प्रकार से अपने सहरा दे करके आगे बढ़ाये जाए कैसे प्रेम दिया जाए कैसे आपस में इसने हो इन सब बातों को लेकर के चलते हैं सदुर कबीर साहिब जब अपनी बात कहते हैं तो कहते हैं दादा भाई बाप के लेखों चर्णन होई हो बंदा अपकी पुरिया जो निर्वारे सोजन सदानन्दा ऐसा पुरुष मुझे और नहीं दिखते हैं कहते हैं दादा भाई बाप के लेखों आप उनके सब्दों को देखिए मैं दादा कहता हूं भाई कहता हूं बाप कहता हूं चर्णों की वंदना करता हूं जो अपकी पुरिया जो निर्वारे जो अपकी पुरिया वासनाओं की पुरिया का निवारन कर देते हैं सोजन सदा कोई बड़े फुरुष इतना प्रेम से इतना करणा विगलित हो करके किसी के सामने जा करके अगर कहे कि मैं तुम्हारे चर्णों को वंदना कहता हूं दादा कहता हूं भाई कहता हूं बाप कहता हूं कि है लोग उनको मानने के लिए तयार नहीं होंगे सद्रुकबीर के पास में हो कला थी जो की जन मानस को जोड़ते गए सद्रुकबीर साहिब एक चीज़ और बता हूं मैं सद्रुकबीर साहिब जन समाज में पैदा हुए सद्रु कबीर को जन्मानस मिला बुद्ध हुए है राम हुए है कृष्ण हुए है इनको सब ने सुविकार नहीं किया महापुरुस वो भी है लेकिन सब ने सुविकार नहीं किया जितना सद्रु कबीर को सुविकार किया उतना इन महापुरुसों को सबने स्विकार नहीं किया आप देख लिजे स्री कृष्णा है भगवान राम है भगवान बुद्ध है ये बड़े-बड़े राज महलों में गाने वाले गीत हैं सिर्फ बड़े-बड़े लोग स्विकारते हैं कोई-कोई स्विकारते हैं लेकिन सद्रुकबीर को सब स्विकारते हैं, सद्रुकबीर की विसेस्ता ये थी, क्योंकि वो बाते जो कहते थे, वो महापूर से बड़े-बड़े लोगों को समझ में आती थी, लेकिन जो बाते सद्रुकबीर साहिब कहते थे, वो जनमानस के भासाओं में कहते थे जनमानस में चर्चा करते थे और सिंपल और साधा सब्दों में कहते थे इसलिए सद्दुरु कबीर को सब स्विकार किये आज कोई भी प्रवगता है जो सद्दुरु कबीर के बातों को नहीं लेते हैं तब तक उनके बाते अधूरी सी लगती है सद्रू कबीर के बाते ही उन बातों को पूरा करती है उन खाईयों को भरती है जो बीच में दरार पैदा होते हैं उन खाई को समेड़ते हुए दरारों को समेड़ते हुए सद्रू कबीर के बाते चलती है सद्रु कबीर के एक बाते एक लाइने अगर जीवन में आचरी तो हो जाए तो जीवन में कल्यान हो सकता है सद्रु कबीर साहिब कहते हैं जाको मन निर्मल भया जैसे गंगा नीर पीछे पीछे हरी फिरे कहत कबीर कबीर बस इतना ही जीवन कल्यांड के लिए काफी है जिस समय सद्रु कबीर साहिब हुए उस समय भी गंगा मां की प्रसिद्धी थी अवाज भी प्रसिद्धी है उस समय भी गंगा की काफी प्रसिद्धी चल रही थी तब कि बात कहते हैं जाको मन निर्मल भया कैसे निर्मल फिर उधारन देते हैं जैसे गंगा नीर जैसे गंगा का पानी पवित्र होता है वैसे ही मन यदि निर्मल हो गया पीछे पीछे हरी फिरे कहत कबीर कबीर उसके पीछे फिर हरी फिरता है उसके पीछे हरी दौरते हुए चले जाता है कबीर कबीर पुकारते हुए मतलब है कुल मिला करके मन को सोधना परमपुज सद्गुरू सुरी अभला साहर जी कहा करते थे मन को रुई की तरह धुन डालो जैसे रुई को धुनने के बाद में उसका जो गरदा गुबार होता है वो नीचे चला जाता है और रुई हलका हो जाता है ठीक उसी तरह मन को धुन डालो मन को हम जितना ही धुनते हैं मन उतना ही हलका होता जाता है और उतना ही हम पवित्र हो जाते है मन कहीं तो आडंबर है मन कहीं तो खेल है मन कहीं तो खेल है भाई भाई में छल करता है मन कहीं तो खेल है देरान जेठान में खेल करता है मन कहीं तो खेल है पडोसी पडोसी लड़ते है यह मन से चालू होता है अगर मन ठीक हो जाता है तो बांकी चीजों को ठीक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है हम सब कुछ करते हैं लेकिन मन को नहीं साधते हैं सदूर कबीर साहब कहते हैं एक साधे सबसाधिया सबसाधे एक जाए जैसा सीचे मूल को फुले फले अगाए मन को सीच साधना है सदुरु कबीर सहब कहते है एक साधे सबसाधिया यदि मन को साधते हो तो सबसद जाता है जैसे एक आदमी मूल को सीचता है मूल को सीचना मतलब है एक पेड के जड़ में पानी डालता है तो फूलता है फलता है ठीक ऐसे ही मन को साधना है मन का ही चक्र है मन में द्वेश का भाव आता है भाई और भाई आपस में प्यार से बात नहीं कर पाते हैं मन में द्वेश का भाव आता है माता पिता आपस में नहीं मिल पाते हैं मन का ही खेल है मन को जितना ही हम सोधते हैं मन को ही जितना ही हम परिमार्जित करते जाते हैं, उतना ही हम आत्म दसा में जाते हैं, और जितने भी अध्धात्म केंद्र है, मन पर है, कुछ लोग को तो मन की बाते समझ में भी नहीं आती है, बिना मन के कुछ नहीं होता है, जब तक हम मन को नहीं समझते हैं, मन को नहीं ग सदुरु कबीर की बाते मन पर बहुंच जोड डालते हैं। मन मन करते सुर नर्मुनी जहड़े। सदुरु कबीर साहब बड़े बड़े लोगों को वीच फटकार देते हैं। सदुरु कबीर साहब एक ऐसा विराट पूरुस हुए। बीच में चर्चा आ रही थी, कि जैसे हमारे संद कहें कि हर विषय पर चर्चा करना संभो नहीं है। सदुरु कबीर साहब एक ऐसा है। जैसे हीरे के छपपन पहल होते हैं और सभी पहल चमकदार होते हैं अपने आप में। हीरे के सभी पहल अपने आप में चमकदार होते हैं, ठीक सद्रू कबीर सहब के हर पहल वैसे ही चमकदार है, चाहे अध्यात्म कहो, चाहे परमार्थ कहो, चाहे जिस छेत्र पर लो, चाहे धारमिक्ता पर कहो, जिस छेत्र पर सद्रू कबीर सहब के विचार रखेंगे, सभी सद्रु कबीर साहब के चमकदार होंगे हीरे के 56 पहल चमकदार होते हैं किसी भी पहल में कमजोरिया नहीं होती है ठीक ऐसे ही सद्रु कबीर साहब के विचार है आज हम सद्रु कबीर साहब के अनुवाई तो कहलाते हैं लेकिन जीवन में उतनी जीवन में आचरन नहीं हो पाता है इसलिए बीच में कह रहा है थे कि हम महापूर्सों को तो मानते हैं लेकिन उनकी बातों को नहीं मानते हैं उनकी बातों को मानना है जीवन में आचरन करना और सबसे बड़ी उपलब्दी है कि हम आपस में जब तक जीते हैं आपस में प्रेम से जी ले इससे बढ़कर की उपलब्दी कुछ नहीं होती है आप कितना पैसा कमाल लेते हैं ये आपकी उपलब्दी नहीं है आपके कितने बच्चे हैं, कितने परिवार हैं, कितने गाणियां हैं, कितने बंगले हैं, ये आपकी उपलब्दी नहीं है, आपकी उपलब्दी है, आपकी मन की दसा, आपकी उपलब्दी है, आपके इस जो है, उनके साथ में आप कैसे मिलते हैं, जूलते हैं, आपके और आपके घर वाले को बैचाएनी हो, कि कहाँ चले गए, मम्मी नहीं दिख रहे है, पापा नहीं दिख रहे है, भाई नहीं दिख रहे हैं, तो यह आपकी उपलब्दी होगी, इसलिए आप अपने जीवन को आइसे सोधिये, ऐसे बनाएए, मन को ऐसे रखे, मन को मक्षन की तरह कि आपके परिवार वाले आपको चाहे आप जहां भी जाए, लोग आपसे मिले ते एक बार महसुस करें, वास्तों में उस आदमी से मिला था तो आदमी के अंदर एक आदमी आता है वो आदमी के अंदर समाज नहीं चल सकता है सदरु कबीर साहिब कहते हैं प्रेम गली अतिसा करी जामे दो नशमाए प्रेम की गली इतनी सकरी है, इतनी सकरी है जिसमें दो नहीं समाज सकता है अंकार और प्रेम नहीं हो सकता है उजाला और अंधेला नहीं हो सकता है इसलिए प्रेम से जीना है तो अंकार को त्याग करना होगा, कुरोध को त्याग करना होगा प्रेम आदमी को महन बनाता है एक संथ जो की दिखने से बहुत ही खुंकार दिखता था बहुत ही खुंकार एक छोटी सी बच्ची उनसे मिलना चाहते थे उनके पास काम करने वाले सेवा कहते थे, तुम जिनसे मिलना चाहते हो उनको देख करके तुम डर जाओगे, इतना विक्राल दिखता है, तुम नहीं मिल सकते हो, डर जाओगे, वो बच्ची जाती है और उनसे मिलती है, वो शंद बच्ची को उठा लेती है, प्यार से अपने गोध पर बच्ची कहती है मेरे पापा कहते थे आप बहुत विक्राल है बहुत दरावना है लेकिन आप तो बहुत अच्छे हैं क्यों क्योंकि उन्होंने चेहरा को नहीं देखा उनके भाव को देखा है आदमी बाहरी उपलब्धि में अटक जाता है और जीवन के महत्तों को नहीं समझ पाता है यदि आदमी प्रेम को महत्तों देता है तो धन किनारे चले जाते हैं प्रेम को महत्तों देते हैं तो गाड़ी बंगले किनारे हो जाते हैं आदमी सामने आ जाते हैं प्रेम के अभाव में तो है सबसे पहली कोई ससराल में आती है साधी हो करके तो आपस में कितना प्रेम होता है लेकिन कुछ दिनों बाद में दरार पैदा होना सुरू होता है देरान और जठान नहीं मिल पाते हैं सास और बहु नहीं बात कर पाते हैं आपस में दरारे पैदा होते चली जाते हैं क्यों क्योंकि प्रेम घड़ता चला जाता है प्रेम एक ऐसा सुत्र है जो कि जितना ही बाटो और जितना ही दो वह उतना ही बढ़ता चला जाता है सद्रु कबीर के बातों को मानने के लिए बड़ा आदमी होने की जरुरत नहीं है का और खास बात सद्रु कबीर के बातों को कोई भी मान सकते हैं और कोई भी आत्माउधार का काम कर सकते हैं सद्रू कबीर के बाते के लिए बड़े पूजा की जवरत नहीं है बड़े अर्चना की जवरत नहीं है बड़े यग्य क्यरवाने की जवरत नहीं है बड़े लोगों को बनाने की जवरत नहीं है बस हम घर बैठे कबीर की साधना कर सकते हैं घर बैठे कबीर को पूज सकते है और सद्रू कबीर साहब को कुछ विद्वानों ने तो अनपड़ घोसित किया, कुछ लोगों ने तो साधी सुधा घोसित किया, भला ऐसा सद्रू कबीर साहब जो कहते हैं, जो आज की व्यक्ति नहीं कह सकते हैं, जिन बातों को सद्रू कबीर साहब जिस समय लहरतारा में थे आथर्म करे मुरे भाई, जो तोहरा को ब्रामन कहे, तो काको कहे कसाई जीव मार करके हत्या करते थे आज भी पड़े लिखे जबाना में, सिक्षित जबाना में आज भी मंदिरों में बली चड़ाई जाती है, जानवारों लिखे लोग कहेंगे, जो नासमझ लोग है, जो अनाड़ी लोग है, जो पंडे और पुजारी के चकर में आ करके बली चड़ाते हैं, सदुरु कबीर साहिब उस समय, जिस समय, ब्रामणों को वर्चस्व था, उस समय इस सारी बाते कहते हैं, जो तोहुरा को ब्रामण कहें, तो किसको कहें कसाई, अगर कोई तुम्हें ब्रामण कहते हैं, तो कसाई किसको कहा जाएगा, सदुरु कबीर साहिब बहुत विद्वान पुरुष थे, और हर छेत्र में अवल थे वो, किसी भी छेत्र में कमी नहीं थी कोई भी, उनका बोलना, उनका चलना, उनका हर क्रिय कलाप वास्तों में मानो भगवत्ता रूप था सद्रु कबीर साहिब लोग जो बाते कहते हैं वो कहते हैं तो कहते चले जाते हैं एक लेपर कुंजन कुम्भ कुमार का एक धका प्रार जब कहसे कहना शुरू करते हैं, तो कुंजन, कुम्भ, कुमार का, देखिए कैसे उनका लेह बोलने का तरीका है, और सदुरु कबीर को कुछ लोग अनपढ़ के घोशित करते हैं, जो आदमी अनपढ़ होगा, वो इस तरह के बाते कहेंगे, वेदों के बात कहते हैं, मापुरानों के बात कहते हैं, रमायन के, रिश्री राम की चर्चा करते हैं, ऐसे लोग सदुरु कबीर को नहीं समझ पाएं, और सदुरु कबीर को समझना आसान नहीं, इसलिए मैं कहा, कि सदुरु कबीर के बारे में बोलना उतना ही असान नहीं है जितना ही कठीन भी है और बहुत ही असान भी है इसलिए हम सद्रुकबीर के बातों को समझे जीवन में प्रेम से जीना है तो सद्रुकबीर के बातों को समझ करके प्रेम से कैसे जीना है सद्रुकबीर के पुस्तकों को अध्यन करें, उनके विचारों को देखे, सद्रुकबीर साहिब के साखी गरंथ है, उनको अध्यन करें, और इद्दम कहना चाहिए करमकांड और पाखंड से अलग सद्रुकबीर का विचार है, बस खास बात ये है, सद्रुकबीर के विचारो हो वहा करमकांड हो गया जैसे हम आज सlt diu के पाठ चर्चा कर रहा है यदि जिवन में आचरन नहीं है तो सब के सब करमकांड है हम बात करवी है लेकिन सत्या है यदि हम भगवान की पुजा करते हैं राम की, क्रिश्न की, बुद्ध की, महावीर की कबीर के किसी की भी पूजा करते हैं और जीवन में आचरण नहीं होते हैं आचरण नहीं हो पा रहा है तो हम सब के सब करमकांडी ही कहलाएंगे और कुछ नहीं कहला सकते हैं इसलिए करमकांडी नहीं बनना है हमको जीवन में आचरण भी करना है तब हम विया थार्थ हमें सद्गुरु कभीर के अनुवाई कहला सकते हैं बस इतना ही कहा कर अपनी वार्णे को विराम देता हूं बोलिए सद्गुरु देवा की जये